जय हिंद साथियों, तो SSC GD कांस्टेबल की आंसर की जारी हो चुकी है। तो आपको अपनी आंसर की कैसे डाउनलोड करनी है, कैसे आप अपने आंसर की देख सकते हैं, उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताएंगे। आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी अपनी आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं, कितने नंबर आपको मिले। तो देखिए, आंसर की कैसे डाउनलोड करना है उसके लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर आना होगा। आप चाहे जिस भी स्टेट से आते हैं, चाहे आप जिस भी स्टेट से आते हैं, जिस भी रीजन से आते हैं, इसी वेबसाइट से आपको अपनी आंसर की डाउनलोड करनी होगी। और इसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी हमने इसे पिन कर दिया है। तो आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, कहीं गूगल पर सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं या फिर कमेंट ओपन करेंगे तो वहां पर ऊपर ही आपको लिंक मिल जाएगा। तो उस पर आप क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करते ही आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे, यहां पर पहुंच जाएंगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, भटकने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा उस पर क्लिक करिए, आप यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आने के बाद आपको लॉगिन करना होगा अपने रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू। तो यहाँ पर सिंपल सा आपको अपना रोल नंबर एंटर करना होगा। रोल नंबर आपको अपने एडमिट कार्ड में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करना होगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर देखिए, ये जो पासवर्ड दिया गया है इसमें आपका डेट ऑफ बर्थ ही एंटर करना होगा, क्योंकि आपका डेट ऑफ बर्थ ही आपका पासवर्ड होता है। तो यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। सबसे पहले डेट एंटर करेंगे, उसके बाद मंथ एंटर करेंगे, उसके बाद ईयर, और बीच में आपको स्लैश डैश या फिर ऐसा कुछ भी नहीं लगाना है। यहाँ पर मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 1 जनवरी 2001 है, 1/1/2001 अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है, तो यहाँ पर सिंपल सा इस तरीके से आप लिख देंगे। बीच में स्लैश कुछ भी नहीं लगाना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है सिंपल सा वैसे लिख देंगे, वही आपका पासवर्ड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपका इस तरीके से डैशबोर्ड ओपन होके आएगा। अब आपको यहाँ पर नीचे आना है, इसे क्लोज करना है। यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर क्लोज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका name, date of birth, roll number सब कुछ दिखाएगा। आपका डैशबोर्ड ओपन होके आ गया। अब देखिए यहाँ पर नीचे आपको एक डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। अगर लिंक नहीं मिल रहा है तो आप कैसे कर सकते हैं वो भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि अभी मैं जस्ट आंसर की आने के बाद ही इसका वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इसलिए यहाँ पर अभी शो नहीं कर रहा है। अगर आपका नहीं शो कर रहा है तो भी आप कर सकते हैं, बस वीडियो को आगे आप देखिए। अगर आपका यहाँ पर लिंक मिल रहा है फिर आपको वीडियो में आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर आपको एक डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक here इस तरीके से देखिए, एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, यहाँ पर इस तरीके से शो करके आएगा। अगर आपका इस तरीके से आ रहा है तो यहाँ पर आप क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
अगर इस तरीके से आपका पूरा सिंपल आ रहा है, यहाँ पर ब्लैंक आ रहा है, तो आप आगे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए यहाँ पर अभी आप थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे तो ये आ जाएगा। अगर आ रहा है फिर तो कोई बात नहीं, नहीं तो थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे आ जाएगा। बाकी अगर आप इंतज़ार नहीं करना चाहते, आप तुरंत डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप आगे का स्टेप फॉलो कर सकते हैं जो अभी मैं बता रहा हूँ। तो देखिए इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर देखिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है H T M L website inspector. इस एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। इस एप्लीकेशन को आप जो है वो डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये एप्लीकेशन है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। रियल एप्लीकेशन है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको वो एप्लीकेशन ओपन कर लेना है, क्योंकि वो भी एक ब्राउज़र है। तो यहाँ पर जैसे आप ओपन करेंगे इस तरीके से शो करेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर सर्च करना है, यहाँ पर नीचे नहीं करना है, नीचे करेंगे तो नहीं आएगा। यहाँ पर ऊपर सर्च करना है। सर्च क्या करना है, जो लिंक हमने दिया है उसी लिंक को कॉपी करके यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। यहाँ पर देखिए जो लिंक हमने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस लिंक को आप यहाँ पर पेस्ट करेंगे। अब यहाँ पर जैसे आप इसे कॉपी करके पेस्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से देखिए सर्च करेंगे, यहाँ पर कीबोर्ड में ही सर्च कर देना, तो इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, यहाँ पर रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ वही पासवर्ड एंटर करके यहाँ से लॉगिन करेंगे। अब देखिए जैसे आप यहाँ पर लॉगिन करते हैं तो उसी तरीके से सेम इसमें भी ओपन होके आएगा। अब यहाँ पर नीचे जाकर आप इसे क्लोज कर देंगे। अब उसी तरीके से इसमें भी देखिए ऑप्शन नहीं आ रहा है यहाँ पर नीचे। अगर ऑप्शन आ रहा है तो आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉर्नर में एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा ऊपर वाला। यहाँ पर देखिए जहाँ पर ये हैंड बना है, इसके बगल में ऑप्शन मिल जाएगा थ्री डॉट का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट पेज सोर्स का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सर्च बार का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको लिखना है H T T P S. यहाँ पर देखिए ये आपको लिखना है। अब इसे लिखने के बाद यहाँ पर सर्च नहीं करना है, आपको थोड़ा सा बैक आना है। जो बैक स्पेस का आपका बटन होता है मोबाइल में, उसे आपको प्रेस करना है। थोड़ा सा बैक आएंगे, उसके बाद यहाँ पर एक एरो का निशान मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एच टी टी पी एस। यहाँ पर इस लिंक को आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर एच टी टी पी एस से लेकर यहाँ पर कॉपी करके आपको एच टी एम एल तक कॉपी करना है। यहाँ पर देखिए एच टी एम एल तक का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ तक कॉपी करना है। इसे कॉपी कर लेने के बाद आपको पूरा बैक आ जाना है, केवल इस लिंक को आपको कॉपी कर लेना है। तो अब उस लिंक को कॉपी करने के बाद आपको डायरेक्ट गूगल पर आना है। अब गूगल पर आपको जो लिंक आपने कॉपी किया है उसे पेस्ट कर देना है। उसे पेस्ट करके आप सर्च करेंगे, नॉर्मल जो आपका गूगल होता है उस पर आकर उसे पेस्ट करके सर्च करेंगे तो आपकी आंसर की इस तरीके से ओपन होके आ जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने आंसर की देख सकते हैं। दोनों तरीका हमने आपको बता दिया। अगर डायरेक्ट ऑप्शन मिल रहा है तो आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अगर ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो इस माध्यम से भी, ये जो एक ट्रिक का माध्यम होता है, इससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।